इंसान भगवान की बनाई हुई ऐसी क्रिएशन है जो खुद चाहे जितनी मर्जी फटी पैंटी क्यों ना पहने, पर उसे दूसरे की पैंटी का बाल खींचने में अलग ही मजा आता है। पर मुझे खींचने में नहीं, उतारने में नहीं, नंगा करने में मजा आता है। Guys, welcome to the channel yet again. Sorry मेरे इंट्रो के लिए, एक्चुअली आजकल सोशल मीडिया पे इतनी मिसकंसेप्शंस फैल चुकी हैं, उसको तोड़ने के लिए मैं आपके पास आ चुका हूँ, क्योंकि हमेशा से मेरा ये मोटिव रहा है, पता नहीं 350-400 वीडियोस डाल चुका हूँ अब तो मैं यूट्यूब पे, जो मेरी लॉयल ऑडियंस है। इस वीडियो के एंड तक आपको बेस्ट डाइट मिल जाएगी अपने लिए कि खुद कैसे डिज़ाइन करनी है। वैसे तो बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई है, पर आज की वीडियो लाइफ चेंजिंग होने वाली है आपके लिए, क्योंकि इस वीडियो के बाद आप किसी भी ट्रैप में नहीं फंसोगे अगर कोई बंदा आपको इंस्टाग्राम पे पागल बनाने की कोशिश करता है, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया कल्चर इतना फेमस हो चुका है कि इन क्रिएटर को सिखाया जाता है। मैं भी एक क्रिएटर हूं तो मुझे पता है कि मार्केट कैसे काम करती है। हमें ईमेल्स आई जाती हैं, हमें ईमेल मार्केटिंग का लालच दिया जाता है कि हम आपको परफेक्ट हुक सिखाएंगे जिससे आप अपनी ऑडियंस की वल्नरेबिलिटी को हिट कर सकते हो। सोच सकते हो कि किस एक्सटेंट तक जा रहा है वीडियो क्रिएशन। मैं अभी तक वहीं पे हूं कि भाई मुझे अपनी ऑडियंस से बात करनी है। मेरा सिंपल सा रूटीन है, सुबह उठता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, जिम जाता हूँ, खाता हूँ, क्लाइंट्स को गाइड करता हूँ, रिजल्ट लाता हूँ और आप लोगों से बातें करता हूँ जो मैंने पढ़ाई करी है, ताकि आप लोगों की फ्री में हेल्प हो। मैं ऐसी कोई हुक्स नहीं लाता कि ये चीज करना बंद कर दो वरना आप हॉस्पिटल में पहुंच जाओगे, ये चीज करना बंद कर दो वरना आपके शॉर्ट हो जाएंगे, ये चीज करना बंद कर दो। पहले इनको बोलो कि इनको जो प्लेजर मिल रहा है आप लोगों की फाड़ फाड़ के, वो ये चीज करना बंद करें। अब चलो पॉइंट की बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करना चाहूंगा ट्रेंडिंग टॉपिक की, which is sattu. Sattu whey protein से बढ़िया है कि नहीं? नितेश सोनी हमारे प्रिय मित्र हैं जिन्होंने इस टॉपिक को उठाया और उनको एक्सपोज करने के लिए इतने सारे लोग आ गए, इसलिए नहीं कि SATTU बेकार है, इसलिए क्योंकि नितेश सोनी फेमस है। Let's be honest about that, let's keep that aside. Sattu क्या सच में बुरी चीज है कि नहीं? सबसे पहले समझो कि SATTU है क्या। SATTU संस्कृत से डिराइव किया हुआ एक वर्ड है सक्तू, ठीक है, उसको हमने ऐसे स्लैंग में SATTU बना दिया। और SATTU का मतलब है कि कोई भी चीज़ का आपने चूरन बना दिया, फाइनली ग्राउंड चीज़ है कोई, ग्राइंड कर रखा है आपने, चाहे वो अब बेसन हो, चाहे वो बादाम काजू और चने को आपने साथ में मिला दिया हो, चाहे वो सिर्फ चने क्यों ना हो। बट यहाँ पे हम चिकपीस या चनों की बात करेंगे, क्योंकि नितेश भैया ने चना SATTU पाउडर स्पेसिफिकली मेंशन किया है कि अगर आप उसे पीते हो तो आपको वे प्रोटीन की जरूरत नहीं है, if you can not afford it. तो जैसे ये लोग रिसर्च पढ़ते हैं वैसे ही इन्होंने नितेश सोनी भाई की लाइन को सुना और एक ही चीज चेरी पिक करी, which is what you call cherry picking. Cherry picking का मतलब सिंपली ये होता है कि अगर एक टॉपिक के बारे में बहुत सारी स्टडीज है तो उसमें से आप वही वाली स्टडीज उठाओ जो हैंडफुल ऑफ थोड़ी सी स्टडीज हो जो आपके फेवर में बोलती हो, नो मैटर उन स्टडीज़ की क्वालिटी कितनी ख़राब क्यों ना हो। अब सिंपल सी बात है, यहाँ पे मैं डीप डेप्थ में जाऊंगा और आपको समझाऊंगा कि स्टडी की क्वालिटी क्या होती है, तो आपका दिमाग चकरा जाएगा, फिर भी ब्रीफ में बता देता हूँ। देखो भाई, स्टडी की क्वालिटी ऐसे डिसाइड होती है कि उस स्टडी का डिज़ाइन क्या है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने यहाँ पे 50-60 लोगों को एक ग्रुप में बनाया और मैंने सोचा कि भाई इनका पहले मैं यूरिन टेस्ट लूँगा, वेट टेस्ट लूँगा और इनको स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ प्रोटीन दूंगा, स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ कैलोरीज दूंगा। अब और उसके ऊपर से अब इस पे जो मैंने टेस्ट करना है, फॉर एग्जांपल अगर मेरे को कार्ब्स का इफेक्ट देखना है या soy का इफेक्ट देखना है या फिर मुझे वे प्रोटीन का इफेक्ट देखना है कि भाई इन तीनों में से सबसे ज़्यादा अच्छे रिजल्ट किस ग्रुप को मिलेंगे। अब उन सारे के सारे लोगों को मुझे 3 ग्रुप्स में डिवाइड करना पड़ेगा। अब या तो अगर वो मैं बिना अपने आप को बताए, अगर मैं साइंटिस्ट हूँ और बिना ऑडियंस को बताए किसी और को ड्यूटी देता हूँ कि भाई 3 ग्रुप्स में इन लोगों को बांट दो, मुझे मत बताना किसको soy दिया, किसको प्रोटीन और किसको कार्ब और कितने लोगों को क्या दिया, अपनी मर्जी से इक्वली तीनों लोगों को डिवाइड कर दो, which is what you call double blinded, जिसमें किसी को भी कुछ भी नहीं पता। वो सबसे फेयर स्टडी होती है। अब उसके अंदर भी डीमेरिट्स आते हैं कि क्या वो वेल कंट्रोल्ड है कि नहीं, क्या हम निगरानी रख रहे हैं अच्छे से कि अगर उनकी हमने ग्रुप्स को 3 ग्रुप्स को डिवाइड किए तो हर एक ग्रुप जो है वो एक्चुअली में same amount of resistance training कर रहा है कि नहीं, सेम डाइट फॉलो भी कर रहा है कि नहीं, या फिर उनकी डाइट कंट्रोल है ही नहीं। और ऐसा एक स्टडी में हुआ भी है जिसमें soy को हमने डीमनाइज किया है कि soy से आपका testosterone गिर जाता है या फिर soy से आपकी MUSCLE BUILDING अच्छे से नहीं होती, तो उसके अंदर जिस ग्रुप को soy दिया गया था उनका वेल कंट्रोल्ड स्टडी वो थी ही नहीं, डाइट कंट्रोल उनका अच्छे से हुआ ही नहीं था, जिसकी वजह से वो नेगेटिव कैलोरी बैलेंस में चले गए और उनका मसल लॉस हो गया। कुछ समझ आया? कुछ भी नहीं पता है मुझे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सब कुछ अच्छे से समझाऊंगा आगे आने वाली वीडियोस में। अभी सिंपली मेरे पे ये विश्वास करो आप कि अगर मैं यहाँ पे आपको रिसर्चेस समझाने के लिए बैठा तो आप ये वीडियो छोड़ के चले जाओगे और आपको जो पॉइंट मैं समझाना चाहता हूँ वो पॉइंट समझ नहीं आएगा। So for now just close your eyes, close your ears to those people जो आपको पागल बनाना चाहते हैं and just listen to Ekansh Taneja, because I am actually doing the fair thing. जो सही चीज़ है वो आपको बता रहा हूँ, मार्केटिंग करने की मुझे नीड नहीं है। सुनो अब तो भाई सिंपल भाषा में मतलब ये है कि आपकी डाइट में काफ़ी प्रोटीन सोर्सेज होंगे, कोई ना कोई किसी ना किसी चीज़ में ऊपर नीचे होगा ही होगा। अब रैंकिंग नंबर 1 पे तो मिल्क प्रोटीन है। पूरे दिन क्या दूध पीते रहोगे और कुछ नहीं खाओगे कि हमें तो भाई गुड क्वालिटी प्रोटीन चाहिए, अब तो हम दूध पीते रहेंगे, चलो ओ दूध से एलर्जी है, वे प्रोटीन निकाल दिया, ठीक है। दिन के 8 स्कूप वे प्रोटीन पीते रहोगे, उससे आपको बेस्ट क्वालिटी प्रोटीन मिल रहा है, बट अब माइक्रोज नहीं मिल रहा, क्या करें, अब कुछ और खाना पड़ेगा, पर अब माइक्रोज के लिए मुझे सही सोर्स ढूंढनी पड़ेगी यार, कहीं मुझे ओलिगोसैकेराइड्स ना मिल जाए, एंटी न्यूट्रिएंट्स ना मिल जाए, तो कंफ्यूज ही रहोगे। सो सिंपल रूल पे जियो। First step towards creating your best diet is that you need to eat a lot of variety in small quantities. Simple बात है, चाहे वो ब्रोकली क्यों ना हो, चाहे वो छोले क्यों ना हो, चाहे आप एलर्जिक हो, मैं खुद भी ब्रोकली से एलर्जिक हूँ, पर अगर मैं आधी ब्रोकली खा रहा हूँ ना तो मुझे कुछ नहीं होता। So you need to take care of everything. मैं ऐसा नहीं है कि मैं आपको कह रहा हूँ कि आप एलर्जिक हो तो ब्रोकली खाओ यार, क्या कर रहे हो, ये नहीं कह रहा मैं।
But what I am saying is कि अगर आप किसी कैफ़े में गए हो और पास्ता में आपके सामने आपके ब्रोकली आ गई है, तो आप सबके सामने ये ना करो ओ my God ये क्या हो गया, ब्रोकली आ गई, साइड करो। आपको पता होना चाहिए यार, किसी ने अगर देखा नहीं है तो मैं थोड़ा साइड वाइड कर दूँ, पर अगर फोक पे लग गई है आधी तो मैं खा सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसे कि अंदर जाके ब्लास्ट नहीं हो जाएगा। अगेन सिवियरिटी ऑफ एलर्जी यहाँ पे एड्रेस करेंगे हम, बट आप क्लिनिकल केस नहीं हो, आप एक जनरल ऑडियंस हो जो मेरी वीडियो देख रहे हो, क्योंकि अगर आप एक क्लिनिकल केस हो तो अपने डॉक्टर की सुनो। This is first step towards being a well aware person जिसके अंदर कॉमन सेंस है। सो जैसे ही आपने स्टेप 1 को पूरा किया, step 2 would be find your allergens and avoid them and do not prohibit them from your life, avoid them. अगर मुझे ओलिगोसैकेराइड से एलर्जी है ना, मैं खुद फॉडमैप इंटॉलरेंट बंदा हूँ, तो मुझे SATTU पाउडर नहीं पचेगा। बट अगर मैं SATTU पाउडर की रेसिपी बना के इंस्टाग्राम पे डालूंगा और उसमें से 2 घूंट खुद भी पी लूँगा ना, तो मुझे कुछ नहीं होगा और कुछ भी नहीं हुआ, because मेरी एलर्जी डोज डिपेंडेंट है कि अगर मैं 70 ग्राम 80 ग्राम छोले खा लेता तब मुझे प्रॉब्लम होती, 30 ग्राम पे मुझे नहीं हुई। बट that's me, ऐसा नहीं है कि नेसेसरीली वो आपके लिए होगा। हो सकता है आपको 30 ग्राम पे ब्लोटिंग हो जाए, आप 10 ग्राम खा लो। You do not need to actually get scared of any food item, that's what I mean to say over here. डरना नहीं है भाई, फिटनेस is freedom. आपको एजुकेशन दी जाती है अपनी ऑडियंस को फियरलेस बनाने की, कि आप भाई चौड़ में जियो यार, कोई दिक्कत नहीं है। अगर गैस वैस हो भी गई ना तो उसके सॉल्यूशंस बताओ, ना कि ये मत खाओ वो मत खाओ, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, छुई मुई क्यों बना रहे हो यार अपनी ऑडियंस को। और अगर कोई बकवास का क्वेश्चन लेके आओगे ना मेरे पास कि Ekansh Taneja ने तो ये बात कर दी, तो एकांश एक बात बताओ, अपने बच्चों को भी यही करोगे? बिल्कुल भाई, होने तो दो, 4-5 साल 6 साल जितने सालों के बाद मेरे बच्चे होते हैं, और तुम्हारे बच्चे जो होंगे देखना सालों, जब मेरे बच्चे होंगे ना वो तुम्हारे बच्चों को इतना पीटेंगे इतना पीटेंगे कि रोओगे तुम, और फिर तुम ETF में एनरोल करोगे। अच्छा, यहाँ पे सारी की सारी ब्लशिंग और प्यार मोहब्बत वाली बातें साइड करते हैं, सरकैज्म कॉन्टिन्यूज। अब soy की बात करते हैं। यहाँ पे ट्रिप्सिन इनहिबिटर्स है भाई soy में, एंटी न्यूट्रिएंट्स है soy में, soy से testosterone गिर जाता है, आज ही बंद करो soy को खाना। Soy is proven to be a bad source of muscle building protein. अब सुनो मेरी बात, either it's a flawed study और सेल कल्चर बेस्ड स्टडी। क्या बोल दिया मैंने? सिंपल भाषा में इंसान पे ये स्टडी हुई ही नहीं, या फिर एंटी न्यूट्रिएंट की कैप्सूल बना दी। ये फाइंड आउट करने के लिए साइंटिस्ट ने तो अपने अच्छे इंटेंट से किया था, ये फाइंड आउट करने के लिए कि भाई लेक्टिन का क्या मैकेनिज्म होता है बॉडी पे, क्या इफेक्ट होता है, कुछ अच्छा तो नहीं होता ये वो सप्लीमेंट जाके नॉर्मल बंदा क्यों खाएगा लेक्टिन का, ये रिसर्च बेसिस के लिए किया था। But correlation is causation is my favourite principle, ऐसा ये लोग इस पे बेस्ड है ना जो आपको डराते हैं, तो कोरिलेट कर दिया। सुनो सुनो ऑडियंस, तुम्हें पता है इस स्टडी में एक ग्रुप को soy दिया गया था, soy के अंदर लेक्टिन होते हैं जिसकी वजह से उनका गट खराब हो गया। या तो ये 4 साल के बच्चे हैं, पता नहीं वैचो जनानियों से सीख सीख के आए हैं ये गप्पे मारने के लिए, और आप इनकी गप्पे सुन रहे हो यार।
सिंपल भाषा में मतलब ये है कि quality of the study is depicted by the type of study it is. But does anybody have any randomized control trial with a good design जो बोले कि soy बेकार है? मेरे पास है। वो क्या बोल दिया एकांश ने, soy बेकार है? नहीं, मेरे पास जो स्टडीज़ हैं, जो अच्छी क्वालिटी की स्टडीज़ हैं soy के ऊपर, वो सारी यही प्रूव करती हैं कि ये मैनकाइंड के लिए अच्छा है, आपको MUSCLE BUILDING में हेल्प करेगा, आपको डाइजेशन इश्यूज नहीं देगा। तो आपकी मर्जी है आपकी बेकार क्वालिटी की स्टडीज़ पे बिलीव करना है जो आपको कुछ और समझाया जाता है जिसका मतलब कुछ और होता है और चाइनीज़ विस्पर्स में आपकी फटे जा रही है और आप साइकोलॉजिकली soy को बेकार समझ रहे हो, या फिर आपको अच्छी स्टडीज़ पे ट्रस्ट करना है जो एक्चुअली में ये प्रूव करते हैं कि soy is actually a good source of protein, a very good source of protein. एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच नहीं, छः नहीं, सात नहीं, आठ नहीं, नौ नहीं, 10 स्टडीज़ के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, पढ़ लेना जाकर, टाइम हो तो, नहीं हो तो मेरे पे विश्वास कर सकते हो। बाकी अगर आपको किसी अपने गुरुजी को भेजना हो जो बहुत पढ़े लिखे लगते हो आपको, उनसे पढ़वा लेना स्टडीज़। अगर उनको कोई डाउट हो तो वो नीचे कमेंट कर सकते हैं। कृपया करके मुझे लाइव डिबेट पे ना बुलाएं, क्योंकि मेरे एक लाइव डिबेट का चार्ज आपके पूरे साल की तनख्वाह है। अच्छा, एंटी न्यूट्रिएंट्स की बात हो ही रही है तो आपका सवाल ये भी होगा कि यार एंटी न्यूट्रिएंट्स एक्चुअली में ख़राब है भी, इसका भी जवाब सुन लो। रियलिटी में, रियल वर्ल्ड सिनेरियो में एंटी न्यूट्रिएंट्स का negligible इफेक्ट है हेल्थ पे, क्योंकि अगर एंटी न्यूट्रिएंट्स इतनी बेकार चीज़ होती ना तो हमारे पूर्वज और एंसेस्टर्स दालें खा खा के और सब्जियां खा खा के बड़े नहीं हो रहे होते। सो अभी तक की समरी ये है कि all these studies are cherry picked and are handful in numbers and are misleading as fuck. इसके कॉन्ट्राडिक्शन में इसके मल्टीपल्स में स्टडीज़ है। ये भी नहीं कहूँगा कि एक स्टडी के साथ एक ही स्टडी है जो सही प्रूव करती है, एक स्टडी के साथ 10-10 स्टडीज़ हैं जो उसको गलत प्रूव करती हैं। तो अब जो गलत स्टडी पे बिलीव करेगा उससे बड़ा स्टूपिड इंसान कौन होगा ना, है ना? तो क्या आप स्टूपिड हो? नहीं ना, आप स्मार्ट हो, आप मेरी ऑडियंस हो, तो आप किसकी सुनोगे? मेरी सुनोगे ना। सुनो मेरी, क्योंकि मैं सिर्फ सुनाता नहीं हूँ, मैं क्रेडिबल प्रूफ नीचे दे रहा हूँ, देख लो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके। अच्छा, एक बढ़िया सी लाइन आ रही है यार दिमाग में, quality of these studies that prove that soy is bad is as good as the taste of my dog's cake. खाओगे? सेफ है वो। अच्छा, आपको तो खिला दूंगा मैं मर्फी के बर्थडे केक वगैरह, क्योंकि वो हेल्दी होता है, टेस्ट में अच्छा नहीं होता। पर ये जो वीडियो बनाते हैं ना soy के ऊपर और गंदे गंदे खाने के ऊपर, उनको मैं मर्फी का वो वाला केक खिलाऊंगा जो वो दिन में 3 बारी पीछे से निकालती है अपने, ब्राउन कलर का, सॉलिड काला काला। अच्छा, अब यहाँ पर हम चना और चिकपीस की बात करते हैं। स्टडीज में पाया गया है कि SATTU के अंदर एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जिसका मतलब है कि वो दूसरे न्यूट्रिएंट्स की अब्जॉर्प्शन को कम कर देते हैं। दिखाओ क्लिनिकल एनालिसिस जिसमें एक्चुअल इंसान हो और जिसमें इंसानों को ओवरफीड ना किया गया हो और एंटी न्यूट्रिएंट की कैप्सूल साथ में ना दी हो। दिखाओ।
दिखाओ भाई, रीमिक्स बनाओ, दिखाओ मुझे कौन सी स्टडी है। SATTU की रियल प्रॉब्लम तो जान लो मेरे प्यारे बच्चों। कोई बात नहीं, पापा आए हैं तुम्हें समझाने। बचपन में सारे केक के ऊपर से तुमने चेरी फेंकी, इसलिए फेंकी थी कि जा जाके फिर चेरी उठाएंगे, चेरी पिक करेंगे और फिर अपनी ऑडियंस को दिखाएंगे चेरी पिक्ड माल। SATTU हैज ओलिगोसैकेराइड्स जो एक्चुअली में ब्लोटिंग की प्रॉब्लम करते हैं। रैफिनोज, फॉडमैप्स, ये सारे के सारे ओलिगोसैकेराइड हैं और 80 से 90% लोग इससे इंटॉलरेंट होते हैं, इंक्लूडिंग मी, जिसकी वजह से आपको गैस हो सकती है, क्योंकि आपके अंदर जब खाना जाता है और वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर अब्जॉर्ब नहीं हो पाता तो बचा कुचा खाना आपके लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, which is what you call colonocyte. ये मैंने अपने लेटेस्ट लेक्चर में भी बताया DIY के एंटेरोसाइट वर्सेस कोलोनोसाइट में। अब कोलोनोसाइट में जब आपका वो खाना गया और वहाँ पे भी वो कंपैटिबल नहीं है और वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, तो बनती हैं बहुत सारी गैसेस ताकि वो उसको तोड़ पाए। एसिड रिफ्लक्सेस होते हैं ताकि वो उसको तोड़ पाए, और जब वो टूट फूट कर सही हो जाता है तो वो बाहर पॉटी के फॉर्म में निकल जाता है। अगर नहीं हो पाता तो तब तक गैसेस बनती रहती, बनती रहती, बनती रहती। So that is a protective measure of the body and that is what happens when you eat something that you are allergic to और you are intolerant और इनकम्पैटिबल टू। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर SATTU आपको डाइजेस्ट होता है तो आप खा सकते हो। बाकी रही बात स्टडीज़ की कि SATTU वे प्रोटीन से सुपीरियर है या नहीं, this is actually a very stupid statement, क्योंकि वे प्रोटीन तो पनीर से भी सुपीरियर है, वे प्रोटीन तो दाल से भी सुपीरियर है। तो वे प्रोटीन ही अगर सुपीरियर है तो आप और कुछ खा क्यों रहे हो यार, पागल हो गया। एक और चीज़ भाई, अगर तुम्हें एक्चुअली में अब ये सोच रहे हो ना कि एकांश भाई क्या हो गया, हमें प्रॉब्लम SATTU से नहीं है, हमें प्रॉब्लम है कि नितेश भैया ने ये क्यों बोल दिया कि वो वे प्रोटीन से ज़्यादा सुपीरियर है। अरे भाई तुम्हारे घर पे मम्मी पापा हैं, है ना, दादा दादी हैं, रिलेटिव्स तो होंगे, दोस्त भी होंगे। मुंह से स्लैंग में बात निकल जाती है जब वो बंदा खुद कर रहा होता है तो बंदे को लगता है यार तुम यार SATTU भी हो ना, उसके पीछे का एसेंस समझा तुमने कि वो क्या कह रहे हैं कि भाई अगर कोई बंदा गरीब है वे प्रोटीन नहीं खरीद सकता, तुम भी तो अपनी वीडियो में यही कहते हो ना that
If you can afford, you can get a nice source of protein which is known as whey protein. If you can afford, if you can afford.
तो अगर बंदा अफोर्ड कर ही नहीं सकता तो भाई चौड़ में बोला नितेश भैया ने कि भाई SATTU ले लो, तुम्हें वे प्रोटीन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हारे डब्बे बंद हो जाएंगे, ताकि जो बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता उसको कम से कम इन्फीरियर फील ना हो, उसको भी सुपीरियर फील हो। पर तुमने देखा कि भाई आह मिल्किंग का टाइम आ गया है, आह नितेश भैया बहुत फेमस है, अब तो हम भी फेमस होंगे, बनाओ वीडियो बनाओ, फिर क्या दिक्कत है। घंटा फ़र्क नहीं पड़ा भाई नितेश भैया को, मैं पर्सनली जानता हूँ उनको, पता है वो हंस रहे हैं घर में बैठे बैठे कि मेरे 2 मिलियन फॉलोअर हुए थे और इन पागलों की वजह से बैठे बैठे 2.8 मिलियन हो गए हर महीने। <laughs> भाई सीरियसली यार, मतलब यार Hats off. अब तीसरा स्टेप है कि मेरी वेबसाइट पे जाओ, ekanshtanejafitness.in, macro calculator use करो, अपने मैक्रोज निकालो, कैलोरीज निकालो और पहले के दो स्टेप्स फॉलो करो। एंड आफ्टर that चौथा स्टेप आता है मैक्रो डिफरेंशिएशन, कि आपको कितना प्रोटीन चाहिए, कितना फैट चाहिए, कितना कार्ब चाहिए। सिंपल सी डेफिनेशन बताता हूँ विदाउट कॉम्प्लिकेटिंग स्टफ। इतनी लंबी वीडियो मेरे को करनी नहीं है जो ये हो गई है, तो ये बहुत सिंपल है। वैसे तो मैंने पहले भी ये वीडियोस बना रखी हैं कि आपको कितना प्रोटीन का फैट खाना चाहिए, पर मैं आपको एक लाइनर में बता देता हूँ। भाई जो भी आप हो, मैं आपको पर्सनली नहीं जानता, आपका कस्टमाइज्ड क्या बनता है क्या नहीं बनता ये मैं बता ही नहीं सकता। So I would advise you as a generic population to start your protein intake from 1 gram per kg, which is absolutely safe. 1 gram per kg आपने प्रोटीन इंटेक सेट कर लिया, वीक बाय वीक आप बढ़ा के देख सकते हो जहां तक आपको डाइजेस्टिव इशू नहीं आ रहा, and you can take it up to 1.5 to 2 gram per kg also. उससे ज़्यादा एक्सीड करने की अभी तक मेरे किसी क्लाइंट को नीड पड़ी नहीं है, आपको नीड हो तो आप कर सकते हो। कार्ब्स का इंटेक आपके वॉल्यूम ऑफ the workout पे डिपेंड करेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते हो, बहुत मेहनती हो, तो आप अपने कार्ब इंटेक को 2 to 3 to 4 gram per kg भी ले जा सकते हो, and rest of the calories can be filled with fats. But then it depends कि आपके हंगर लेवल्स कैसे हैं, आपको ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ फूड तो नहीं चाहिए, आपके परफॉर्मेंस लेवल्स कैसे हैं, तो कार्ब और फैट को आप अपनी मर्जी से डिवाइड कर सकते हो। कहीं आपको लग रहा हो कि कार्ब्स कम है तो वहाँ पे आप बढ़ा के फैट्स को कम कर सकते हो, but keep protein constant in all cases. So these were the 4 steps जिससे आपकी बेस्ट डाइट बन के तैयार हो जाएगी। हिट एंड ट्रायल होगा 8 से 12 हफ्ते तक, then after that you won't be needing a coach, and that's my aim. मेरा यूट्यूब का बायो भी यही कहता है that you won't need a coach after learning how it's done. अगर आपको और इन डेप्थ नॉलेज जाननी है, you can enroll into my DIY program, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। अगर आपको कूल रेसिपीज चाहिए, so you can get the WTF ETF recipe package, जिसमें आपको रेसिपी बुक के अलावा भी बहुत सारे फ्री बोनसेस मिल रहे हैं। लिमिटेड टाइम ऑफर के लिए नीचे लिंक मिल जाएगा। If you want to get coached by me, मैं थक गया हूँ भाई, नीचे डिस्क्रिप्शन पढ़ लेना। Okay guys, bye guys, love you all.